Audio Jungle. Audio Jungle.
डॉक्टर डॉट कॉम इस कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट संजय मिरे। दर्शकों, आज डॉक्टर डॉट कॉम इस कार्यक्रम में आज के हमारे मेहमान हैं, ऐसे मेहमान हैं जो पिछले कई वर्षों से इस समाज की सेवाएं कर रहे हैं और ये कैंसर के जाने माने चिकित्सक है, तज्ञ है, डॉक्टर की पूरी टीम आई हुई है। मेरे दाईं ओर आप जो देख रहे हैं, आप है डॉक्टर आर बी रणदिवे, जो अनुसंधान वैज्ञानिक एच बी सी आर विभाग से ताल्लुकात रखते हैं। और आप मेरी बाईं ओर जो देख रहे हैं, आप है डॉक्टर करतार सिंह, जो निर्देशक और रेडियोथेरेपी विभाग के प्रमुख है आप।
नमस्कार।
और उन्हीं के बगल में जो ठीक आप जो देख रहे हैं, ऐसे है डॉक्टर बी के शर्मा साहब, जिन्हें काफ़ी लोग जानते हैं, पहचानते हैं, उनके कामकाज की काफ़ी सराहना भी होती है। डॉक्टर बी के शर्मा साहब, आप सलाहकार हेड एंड नेक विभाग का कामकाज देखते हो और सभी तरफ आपकी पैनी नज़र भी रहती है। तो दर्शकों, जैसे कि कैंसर अस्पताल के बारे में हम आपको बता देते कि पूरे भारतवर्ष में तकरीबन 33 कैंसर अस्पताल है। उन्हीं में से एक है nagpur का, यानी दक्षिण nagpur के अंतर्गत आने वाला डॉक्टर राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज कैंसर रीजनल अस्पताल, जहां पे पूरे भारतवर्ष से लोग आते हैं और वहां के मरीजों की डॉक्टर लोग काफ़ी अच्छी सेवाएं दे रहे हैं। मैं कार्यक्रम शुरू करने से पहले ये हमारी परंपरा है कि मैं आपको राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज कैंसर रीजनल अस्पताल के बारे में ये बता देना चाहता हूँ कि लगभग पाँच दशक पहले समर्पित धर्मगुरु जो प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी जो थे राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज, उनकी कैंसर की भयानक बीमारी से कारण वे हमें छोड़कर चले गए थे। और उसी दौरान टाटा मेमोरियल सेंटर मुंबई के अलावा महाराष्ट्र में कैंसर के लिए उनके अनुयायियों में से एक थे। तो तुकडोजी महाराज ने ये इच्छा भी अपनी जाहिर की थी कि nagpur में भी कैंसर का अस्पताल होना चाहिए और सभी लोगों को इस भयानक बीमारी से कैसे निजात पा सके इसके लिए कामकाज करना चाहिए, ऐसे उनके मन में बातचीत चली थी। उनके करीबी शिष्य ने महाराज की अंतिम इच्छा को साकार करने के लिए कैंसर रिलीफ सोसाइटी नाम से एक चैरिटेबल ट्रस्ट का गठन भी किया। दृढ़ संकल्प के साथ सोसाइटी ने उस समय में कोई पैसा नहीं देता था, लेकिन चंदा उनको इकट्ठा करना पड़ा था। राज्य सरकार, महाराष्ट्र सरकार ने कैंसर अस्पताल के निर्माण के लिए लीज पर पाँच एकड़ जमीन दान में दे दी है, जो आज एक बरगद के पेड़ जैसा विशाल कामकाज हो गया और इसको अपने काम के प्रति इन्होंने इस प्रकार से उसको सींचा है और मरीजों को सेवा की है, जिसके चलते कैंसर अस्पताल अपने आप में एक है। राष्ट्रसंत तुकडोजी कैंसर अस्पताल 10 मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर को एक एकल कोबाल्ट चिकित्सा इकाई के साथ शुरू हुआ था और धीरे-धीरे वर्षों में यह एक छत के नीचे सभी सुविधाओं के साथ पूर्ण विकसित रूप से अत्यधिक विशिष्ट कैंसर अस्पताल में आज विकसित हुआ दिखाई देता है। उनके अद्भुत प्रयासों को स्वीकार करते हुए भारत सरकार ने इस अस्पताल को उन्नीस सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत के क्षेत्रीय कैंसर अस्पताल आरसीसी का दर्जा दिया। यह सबसे बड़ी एक महत्वपूर्ण बात है। और यदि मैं सन 2018 के बारे में बात करूं तो टीटीसीसी का दर्जा भी इन्हें मिला है और इस बात का हमारे तमाम शहरवासियों को काफ़ी गर्व की बात है, क्योंकि इतना अच्छा दर्जा जो मिला है काफ़ी अच्छा कामकाज करते हुए। तो दर्शकों, ये था राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज कैंसर रीजनल अस्पताल के बारे में एक छोटी सी जानकारी, छोटा सा परिचय। मैं फिर से जिन्होंने अभी भी अपने टीवी सेट शुरू किया उनके लिए मैं बता दूं कि आज डॉक्टर डॉट कॉम इस खास कार्यक्रम के लिए बीसीएन के स्टूडियो में तीन ऐसे डॉक्टर आए हुए हैं। डॉक्टर करतार सिंह साहब आए हुए हैं, डॉक्टर बी के शर्मा साहब आए हुए हैं और डॉक्टर आर बी रणदीवे साहब आ चुके हैं। तो मैं सबसे पहले कुछ सवाल हमारे दर्शकों के मन में जो थे, जिन्होंने हमें बताया था कि आप डॉक्टर साहब से जरूर ये सवाल पूछिएगा, तो ये रहा पहला सवाल मेरा करतार सिंह साहब से। करतार सिंह साहब, सर आप निदेशक और रेडियोथेरेपी विभाग के विभाग प्रमुख भी हो और मुझे ये बताएं कि राष्ट्रसंत तुकडोजी कैंसर अस्पताल nagpur का इसका फ्यूचर प्लान क्या हो सकता है या क्या फ्यूचर प्लान है और अभी क्या सुविधाएं वहाँ पे मुहैया हो चुकी है?
सैंतालीस वर्ष पूरा कर चुका है। इसके भविष्य के लिए हमने जो योजनाएं बनाई हैं उसमें इसको एक 250 बेड का सर्व सुविधा संपन्न एक कैंसर चिकित्सालय के रूप में हम इसको आगे बढ़ाएंगे। भारत सरकार के द्वारा जो टीसीसी जो हमको एक रिवार्ड मिला है, रिकग्निशन मिला है, इसका अर्थ ये होता है कि राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज कैंसर अस्पताल अपने क्षेत्र में, अपने राज्य में किसी भी तरह के कैंसर की बीमारी के लिए इलाज कर सकता है, निदान कर सकता है, सर्जरी, रेडिएशन या कीमोथेरेपी के रूप में उसका उपचार कर सकता है। इस तरह की किसी भी कैंसर के इलाज के लिए इस मरीज को राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज छोड़कर किसी और कैंसर या बड़े अस्पताल में जाने की ज़रूरत नहीं है। इसका अर्थ है कि हम लोग टर्सरी कैंसर केयर सेंटर हैं और हमारी जो जी।
बिल्कुल। जी जी बोलिए बोलिए बताइए।
और हमारी जो आगामी योजनाएँ हैं उसमें 250 बेड के अलावा रेडिएशन विभाग में हम अत्याधुनिक जो रेडिएशन की मशीन है लीनियर एक्सेलरेटर, जिसके द्वारा हम I M R T, I G R T, S R S, S R T, V MAT, एक रोटेशन टेक्निक होती है जिसमें फास्ट ट्रीटमेंट होता है, जिसमें चौथा ही समय लगता है पेशेंट के लिए ट्रीटमेंट में, ऐसी मशीनें हम रेडिएशन विभाग में लाने वाले हैं।
जी।
रेडियोलॉजी विभाग में हम एम आर आई और पेट स्कैन मशीन लाने वाले हैं आने वाले पाँच वर्षों में। यदि हम सर्जरी विभाग को देखें तो ये शल्य चिकित्सक हमारे पास संपूर्ण अच्छी मात्रा में है, मगर हमको अभी और चार मॉड्यूलर ओटी की ज़रूरत है। तो नई बिल्डिंग में हमारे पास लगभग छः मॉड्यूलर ओटी होंगी, जिसमें हम रोज़ कम से कम बारह पेशेंट का ऑपरेशन कर सकते हैं। यदि कीमोथेरेपी की बात देखें तो कीमोथेरेपी में हर तरह के कैंसर में आने वाली, उपयोग होने वाली जो कीमोथेरेपी दवाइयाँ हैं, जो काफ़ी महंगी रहती हैं, या तो सरकारी योजनाओं में महात्मा फुले योजना या आयुष्मान योजना के द्वारा हम ऐसी महंगी दवाइयाँ मरीजों को मुहैया करवा रहे हैं, या जो हमारे पैनल में सी जी एच एस है, ई सी एच एस है, डब्ल्यू सी एल है या रेलवे विभाग हैं जो एम्पैनलमेंट में है, उनकी स्कीम के द्वारा भी हम अपने मरीजों को ऐसी महंगी दवाइयाँ जो कैंसर के उपचार में दुनिया में और बड़े अस्पतालों में उपयोग होती हैं, वो हमारे यहाँ भी उपलब्ध हैं। यदि हम पैलिएशन के क्षेत्र में देखें तो जो मरीज बहुत ही एडवांस स्टेज में होते हैं उनके लिए भी हमारे यहाँ संपूर्ण सुविधाएं हैं। इस तरह से देखा जाए तो हमारे पैथोलॉजी में हिस्टोपैथोलॉजी विभाग है, बायोकेमिस्ट्री विभाग है, आईएचसी जो है, जिस तरह की भी जांच वगैरह की ज़रूरत होती है वो सभी हमारे यहाँ उपलब्ध हैं।
राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज कैंसर अस्पताल में किस प्रकार की सुविधा है और क्या उनकी स्पेशलिटी है, इसके बारे में डॉक्टर करतार सिंह साहब ने काफ़ी अच्छी जानकारी दी है। दर्शकों, मैं आपको बता दूं कि यदि आपके घर में भी किसी आ, कोई कैंसर का यदि पेशेंट होगा, अगर आपको उनका इलाज करना है तो आप ज़रूर आ सकते हैं, क्योंकि डॉक्टर की टीम बहुत अच्छी है और जो कामकाज जो चल रहा है शुरू के दौर में ये अस्पताल का नामो निशान भी इतने दूर दूर तक इसका परचम नहीं, इसकी खुशबू नहीं आ रही थी, मगर आज जो डॉक्टर की टीम जो दिन रात काम कर रही है वो सही में तारीफ़ काबिल है, जिसके चलते आज मात्र भारत से नहीं उसके बाहर से और भारत के अंतर्गत आने वाले कई प्रांत से, राज्यों से लोग आ रहे हैं। कई पैसे वाले भी आ रहे हैं, जिनके पास पैसे नहीं ऐसे भी लोग आ रहे हैं, मगर जो भी आता है रोते हुए आता है, मगर जब जाता है तो हंसते हुए जाता है और इसका क्रेडिट जो जाता है वो ओनली एंड ओनली सिर्फ डॉक्टर की टीम को जाता है। तो अभी करतार सिंह साहब ने जिस प्रकार से जानकारी दी, बीके शर्मा साहब के पास भी हम चलते हैं। बीके शर्मा साहब के बारे में बता दूं कि पिछले कई वर्षों से लगातार कामकाज कर रहे हैं। इनके मन में एक दर्द है, चेहरे पे भले ही मुस्कान दिखाई देती हो, लेकिन अंदर का जो दर्द है वो बहुत ही बड़ा दर्द है। वो दर्द को समझना ये हर किसी के बस की बात नहीं है, लेकिन हम अच्छे से जानते हैं कि उन्हें किस बात का दर्द है। उसके बावजूद जब वो मरीजों की सेवा करते हैं, उसी में अपना, उसको अपना धर्म समझते हैं और उसी को सही मायने में भगवान की पूजा अर्चना भी वे समझते हैं। तो ऐसे डॉक्टर बी के शर्मा साहब के पास चलते हैं। कैंसर, डॉक्टर साहब ये बताइए कि जो कैंसर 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 बड़े पैमाने में आज से नहीं सदियों से होता हुआ आ रहा है, तो कैंसर आखिर है क्या और उसे कैसे पहचाना जाता है कि इसको कैंसर है, और कैंसर के कितने प्रकार होते हैं और कौन-कौन से होते हैं? क्या जानकारी देने जा रहे हो हमारे तमाम दर्शकों को आप, डॉक्टर बी के शर्मा साहब?
नमस्कार। सबसे पहले तो आप आप सभी लोगों का, दर्शकों का मैं अभिवादन करता हूँ और ये उम्मीद के साथ कि ज़रूर जिस तरह से हमारे डायरेक्टर साहब ने आप लोगों को बताया कि हम लोगों के पास सुविधा है, सुविधा के साथ साथ हम लोगों के पास, हम लोग एक टीचिंग इंस्टीट्यूट भी चलाते हैं, उसके अंदर में हमारे तीन प्रकार के कोर्सेस है, यानी उसमें हम लोग टेक्नीशियन लोगों को एम एस बी टी के तौर पे देते हैं। तो ये तो बात हो, होती है जो उन्होंने इतनी सारी सुविधाएं बताई उसके साथ। सबसे पहला सवाल आपका ये था कि कैंसर क्या है। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि कैंसर वो चीज़ है कि एक ऐसा फोड़ा, एक ऐसा जख्म जो कुछ भी दवाई दे दो उससे ठीक ना होता हो, और उसके बाद में धीरे धीरे उसका इतना आकार बढ़ते जाता है और आकार के साथ साथ में आजू बाजू के और भी चीज़ों पे उसमें उसका असर होता है। हाथ लगाओ तो उसमें से ब्लीडिंग शुरू हो जाती है, दर्द होता है, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है जो ऐसा फोड़ा जब जब किसी मनुष्य को होता है या किसी महिला को होता है, तब निश्चित ही ये चिंता होती है कि भाई कहीं ये कैंसर का रूप तो नहीं है। पहली बात। दूसरी बात यह है कि जहाँ तक सवाल ये है कि कैंसर के प्रकार क्या होते हैं। कैंसर के प्रकार का मतलब यही है कि कैंसर अलग अलग जगहों पर होता है और ख़ास करके देखा ये गया है कि मुंह में का मुंह में जो छाला होना, बाद में परिवर्तन होना उसका, उसके बाद में ये देखा गया है कि स्तन के अंदर में थोड़ी सी गांठ होना, फिर परिवर्तन होना, ऐसे अलग अलग जगहों पर ये जिस प्रकार का फोड़ा या जिस प्रकार की सूजन बोला जाए जब बढ़ती जाती है, तब ये चिंता का विषय होता है कि ये कैंसर जो अलग अलग प्रकार के अलग अलग शरीर में आते हैं तो उसके फिर हम लोग पूरी प्रक्रिया करते हैं।
सर ये तो कैंसर के प्रकार हो गए, लेकिन कैंसर का जो परसेंटेज यदि देखा जाए तो मुंह में जो कैंसर होता है उसके परसेंटेज क्या होते हैं, और जो स्तन कैंसर होता है, ब्रेस्ट कैंसर, उसका परसेंटेज क्या होता है, और साथ ही साथ जो गर्भाशय जो होता है उसका क्या परसेंटेज होता है सर?
अभी जहाँ तक ये देखा गया है कि ये यही जो संजय आपको बता रहे हैं कि यही तीन बहुत कॉमन कैंसर जो बाद में भी बताया जाएगा कि मुंह के अंदर का जो कैंसर है, क्योंकि सबसे ज़्यादा उसका जो जो कारण होता है वो है तम्बाकू।
जी।
80 प्रतिशत कैंसर मुंह, तम्बाकू की वजह से मुंह का कैंसर होता है और 40 प्रतिशत तम्बाकू का जो सेवन करते हैं उनको शरीर में कहीं भी कैंसर की संभावना हो सकती है। और जहाँ तक सवाल है कि अगर हम हमारे हिसाब से देखा जाए तो 35 प्रतिशत कैंसर जो सौ में से वो मुंह का कैंसर है, सब 28 प्रतिशत वो है स्तन का, और 19 से लेकर 20 के प्रतिशत का जो हिसाब चल रहा है अभी वो है गर्भाशय का कैंसर।
बिल्कुल, तो डॉक्टर साहब ने जिस प्रकार से सटीक जानकारी देते हुए बताया कि जैसे कि मुंह का कैंसर होता है वो तकरीबन 35% के आसपास होता है, और जहां स्तन कैंसर की जो बात है तो 28% होती है, और गर्भाशय की जहां बात है तो 15% कैंसर होते हैं। और ये एक चिंता का विषय भी है क्योंकि दिन ब दिन जिस प्रकार से कैंसर के मरीजों में जब वृद्धि हो रही है ये कहीं ना कहीं कम होना बेहद ज़रूरी है। और इसके लिए डॉक्टर की टीम पूरी तरह से प्रयासरत है, बावजूद इसके कि लोगों ने भी, लोगों में अवेयरनेस होना चाहिए। इसके लिए सर कुछ जनजागृति प्रोग्राम आपके अस्पताल के माध्यम से लिया जाता है क्या?
हम लोग जन जागृति का कार्यक्रम करते हैं और आपको बता दूं संजय कि हमारे यहाँ पर कुछ हमारे वर्ल्ड वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से कुछ ऐसे डे फिक्स किए हैं, जैसे कि 31 मई यानी नो टोबैको डे, जैसे कि 4 फरवरी यानी कि वर्ल्ड कैंसर डे, जैसे कि पूरा महीना अक्टूबर का महीना वो है ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस मंथ।
जी।
और इसके अलावा जो दूसरे कैंसर कैंसर जो बॉडी के अंदर होते हैं उनके भी अलग अलग महीनों की तारीख दी गई है, जिसमें हम लोग उस तारीख को लेके लोगों में एक प्रसार करते हैं कि भाई ये देखिए कि ऐसे ऐसे प्रकार के कैंसर की संभावना बहुत ज़्यादा होते जा रही है, आप बचिए। और, और, और जो भी उसका कारण हम आपको बता रहे हैं उस कारण पे ध्यान रखिए और ये भी देखिए कि आपने उस चीज़ का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि खतरा के बारे में कभी भी कुछ कहा नहीं जा सकता।
बिल्कुल, तो किस प्रकार से उनके अवेयरनेस के प्रोग्राम होते हैं और जनजागृति करते हुए आज पूरी टीम अच्छा काफ़ी कामकाज कर रही है, जिसके चलते बहुत बड़ी मात्रा में लोग जो कैंसर के जो बढ़ रहे थे उनमें जनजागृति किया है। कई लोगों ने स्मोकिंग करना छोड़ दिया, कई लोगों ने टोबैको खाना छोड़ दिया है, जो गुटखा खर्रा जो खाते हैं वो लोगों ने भी उनमें कमी आई हुई है, बंद हुआ ऐसा मैं नहीं कहना चाहूँगा, लेकिन बहुत अगर उसका रेशो देखा जाए तो बहुत कम हुआ है और ये भी काफ़ी अच्छी एक समाज के लिए बात है। अब हम सीधा रुख करना चाहेंगे डॉक्टर बी के शर्मा साहब के बाद में। इस समय हमारे साथ में डॉक्टर आर बी रणदीवे जी भी स्टूडियो में आए हुए हैं। रणदीवे साहब के बारे में हम जानकारी लेंगे, लेकिन दर्शकों क्या आपने कभी रजिस्ट्री ये वर्ड सुना है? जी बराबर, अगर आपने रजिस्ट्री वर्ड सुना है तो आपको लगता है कि किसी जमीन जायदाद को लेकर ही रजिस्ट्री होती है, और ये आपका सोचना बिल्कुल 100% सही है।
लेकिन मैं आपको बता दूं कि रजिस्ट्री ये जो वर्ड है एक कैंसर से बहुत जुड़ा हुआ वर्ड है। आखिर ये रजिस्ट्री का महत्व क्या होता है, किस प्रकार से कैंसर का डाटा रखा जाता है, आइए सीधे रुख करते हैं ये बातों को लेके डॉक्टर रणदीवे साहब इनके पास में। आरबी रणदीवे जी, ये बताइए कि कैंसर का कोई डाटा होता है क्या, सबसे पहली बात, और ये रजिस्ट्री कैसी होती है, और इस डाटा को जमा करने के लिए या उसको पूरा अपडेट करने के लिए आपकी जो टीम है क्या कामकाज करती है, और आप कितना, आपका कितना उसके अंदर योगदान रहता है?
तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका क्वेश्चन जो है बहुत ही अच्छा है। रजिस्ट्री वर्ड हमने जनरली अपने प्रॉपर्टी के माध्यम में सुना है, पर यह शब्द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सेम चीज़ इसमें लागू की है कि कैंसर, कैंसर के भी एक पर्टिकुलर रजिस्ट्री होना चाहिए।
जी।
इसलिए उन्होंने I C M R, N C D I R के माध्यम से बंगलोर जिसका हेड ऑफिस है, हमारे हम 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 लोग बंगलोर हेड ऑफिस से जुड़े हुए हैं, वहाँ से हम लोगों को जो आदेश है वहाँ से मिलता है।
जी जी।
और रजिस्ट्री हम up to date registry cancer, ये oral cancer, breast cancer and cancer cervix, ऐसी तीन चीज़ों की रजिस्ट्री परफेक्ट इसमें रोबस्ट डाटा के साथ, परफेक्ट एक टेक्नोलॉजी वर्ल्ड के साथ में हम रखते हैं। हमारे पास इसमें नौ लोगों की टीम है जो दूर जाके दूर हॉस्पिटल बेस्ड कैंसर रजिस्ट्री है जो पर्टिकुलर जो हमारे अस्पताल में आते अनुमान पाँच हज़ार पेशेंट हर साल हम रजिस्ट्री के माध्यम से पाते हैं और रजिस्ट्री करते हैं और उनका परफेक्ट रिकॉर्ड हम रखते हैं।
जी।
ये हो गया H B C R, hospital based cancer registry.
जी।
Same चीज़ हमारी पी बी सी आर में, पॉपुलेशन बेस्ड कैंसर रजिस्ट्री, इसके तहत हमें दो rural India, nagpur rural India की स्टडी करना है और इसके माध्यम से हमारा एक social worker even Saoner Nagpur rural area में विजिट करता है, अलग-अलग जगह जाता है, इवन कॉरपोरेशन ऑफिस जाता है, इवन वेरियस विलेजेस जाता है और वहाँ से वो डाटा इकट्ठा करके हम उसकी स्टडी करते हैं और परफेक्ट ऑनलाइन सबमिशन हम बंगलोर ऑफिस को करते हैं, जिसकी थ्रू गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को फाइनल रजिस्ट्री करने में और पॉलिसी बनाने में, मेरे जी पॉलिसी बनाने में इसका बहुत बड़ा सहयोग होता है।
यस। या बिल्कुल।
रजिस्ट्री अब प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री मत समझो, इवन कैंसर की रजिस्ट्री रखना है, टीबी की रजिस्ट्री रखना है, अदर डिसीजेस की भी रजिस्ट्री रखना जरूरी है,
बिल्कुल, जब तक अगर ये रजिस्ट्री यानी पूरा डाटा जब रहेगा नहीं तो ये सरकार को क्या, किस प्रकार से उसकी जानकारी दे पाएंगे?
क्योंकि उससे फाइनल पॉलिसीज बनती है।
यस।
कितने लोग उससे आहत हुए, कितने लोगों को अपने को एक ट्रीटमेंट देने की जरूरी है, यह सरकार बाद में तय करती। जैसे अभी अपन बोल रहे हैं डायबिटीज़ का डाटा रखते हैं, हाइपरटेंशन का रखते, कार्डियोवास्कुलर डिसीज का डाटा रखते, उसी तरह एक कैंसर शब्द भी है।
या
प्राइमरी स्टेज में अपने को डायबिटीज़, ओवरवेट, ये चीज़ें कंट्रोल करो तब आपका कैंसर कंट्रोल होगा, ये एक निष्कर्ष निकाला गया है।
जी बिल्कुल, काफ़ी अच्छा काम कर रणदीवे साहब और उनकी पूरी जो डॉक्टर की बाकी की जो टीम है, जो कर्मचारी है, काफ़ी अच्छा कामकाज कर रहे हैं। आप इस समय पे स्क्रीन पर वो विजुअल देख भी रहे हो। इस, इसका अर्थ यह है कि कैंसर का डाटा रखना बहुत बड़ा एक जिम्मेदारी का काम होता है और बखूबी के साथ दिन रात मेहनत करते हुए राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज कैंसर रीजनल अस्पताल के डॉक्टर की टीम कामकाज कर रही है और डाटा लाने के लिए बाकी के जो विलेजेस और जो सिटीज़ में जो लोग जो घूमते हैं और जो डाटा इकट्ठा करते हैं वो अपने आप में उनका भी काम तारीफ़ काबिल है। और ये जो डाटा गवर्नमेंट के पास जाता है तब कहीं जाकर गवर्नमेंट इसके ऊपर में एक संज्ञान लेती है और क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, किस प्रकार के जो गाइडलाइन है वो इन्हें देती है और उसी के गाइडलाइन के तहत ये पूरा रीजनल क्षेत्रीय अस्पताल कामकाज करता हुआ नजर आ रहा है। काफ़ी अच्छी जानकारी रणधीर साहब आपने दी। मैं रणधीर साहब आपके पास और भी एक सवाल के लिए आऊँगा, लेकिन उससे पहले मैं मैं फिर से एक बार डॉक्टर करतार सिंह साहब के पास जाना चाहता हूँ। करतार सिंह साहब, जिस प्रकार से आपने यहाँ की क्या स्पेशलिटी उसके बारे में बताइए बताया, अब मुझे ये बताइए कि कैंसर का निदान कैसे करते हैं, उपचार के कौन-कौन से तरीके होते हैं और रेडियोथेरेपी मशीन में नए डेवलपमेंट क्या आए हुए हैं?
किसी व्यक्ति को यदि कोई डाउटफुल गठान है शरीर में, कोई घाव है जो भर नहीं रहा है, या ऐसी बहुत लंबे समय तक चलने वाली खांसी है, शरीर के किसी भी स्थान से खून आ रहा है, माहवारी के बाद यदि ब्लीडिंग है महिलाओं में, स्तन में कोई गठान है इसका कोई कारण नहीं है और वो बढ़ती जा रही है लगातार, तो ऐसी गठान, ऐसे घाव और ऐसी तकलीफ़ के लिए हमको कैंसर अस्पताल में चिकित्सक के पास जाना चाहिए, जहाँ पर वो देख के मशीनों की सहायता से या पैथोलॉजी के कुछ इन्वेस्टिगेशन के द्वारा उसका निदान कर सकते हैं, उसकी डायग्नोसिस कर सकते हैं।
जी।
यदि कोई गठान है तो हम उसको पतली सुई से या कोर बायोप्सी के द्वारा, पैथोलॉजी टेस्ट के द्वारा हम कंफर्म कर सकते हैं कि वो कैंसर का है। यदि कोई गठान या कोई स्वेलिंग या कोई घाव शरीर के अंदर है तो उसमें सीटी स्कैन, एमआरआई या पेट स्कैन की सहायता से भी हम उसका निदान कर सकते हैं, डायग्नोसिस कर सकते हैं। इस तरह से पैथोलॉजी और रेडियोलॉजी की मशीनों के द्वारा हम कैंसर का निदान कर सकते हैं कि वो किस तरह का कैंसर है, किस वैरायटी का कैंसर है, किस तरह का ट्यूमर है।
सर, जैसे कि आप देखते हैं कि corona से कहीं ना कहीं संसर्ग बढ़ता हुआ नज़र आता है, क्या कैंसर का भी कुछ ऐसा लोगों में आपस में मिलने जुलने से कैंसर भी ऐसा संसर्ग बढ़ता है उसका?
नहीं, कैंसर संक्रमण के द्वारा फैलने वाली बीमारी नहीं है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को नहीं लगती है, मगर हेरिडिटरी कुछ कैंसर हैं, आनुवांशिक हैं, जो परिवार में ये पिता के द्वारा पुत्र में जाएंगे या महिलाओं में माँ के द्वारा पुत्री में या बहनों में या मौसी, ऐसे फर्स्ट डिग्री रिलेशन में ये कैंसर पाया जाता है। सीए कोलोन का कैंसर है जो परिवार में पाया जाता है, या कैंसर ब्रेस्ट है वो भी परिवार में आनुवांशिक तौर पे पाया जाता है।
सर, ये बताइए कि लोग जो स्मोक करते हैं, जो स्मोक करता है उन्हें तो कैंसर होता है, लेकिन जो पैसिव स्मोकिंग जो होता है, जो नहीं स्मोक करता बावजूद उसके अगले वाले पीने वाले का जो धुआं उसके फेफड़ों में जो जाता है, क्या उससे भी कैंसर पनपता है?
स्मोकिंग में जो तंबाकू है, बीड़ी में या सिगरेट में जो तंबाकू है, वो जो प्राइमरी स्मोकर है, जो पहला व्यक्ति जो खुद स्मोक कर रहा है, बीड़ी सिगरेट पी रहा है, उसके शरीर में तो वो डायरेक्ट जा ही रहा है, मगर उसकी एक्सहेल की हुई हवा जो बाहर जाती है फेफड़े से, उसमें भी कुछ मात्रा में निकोटीन और बाकी के कार्सिनोजन जो कैंसर उत्पन्न करते हैं, ऐसे केमिकल बाहर है ना एटमॉस्फेयर में आते हैं और जो आसपास जो व्यक्ति है, ऐसे जो स्मोकिंग करने वाले व्यक्ति के आसपास है, तो उसके फेफड़ों में भी वो जाएगा कार्सिनोजन और वहाँ पर वो कैंसर उत्पन्न कर सकता है।
जी।
इसकी मात्रा कम है, मगर ये प्रूफ मिला है कि दूसरे व्यक्ति को भी जो सिगरेट या बीड़ी नहीं पी रहा है उसको भी कैंसर होता है पैसिव स्मोकिंग के द्वारा।
तो पैसिव स्मोकिंग से भी काफ़ी खतरा बढ़ चुका है। ऐसे में जो स्मोक करते हैं उन लोगों ने इस और गौर फरमाना चाहिए, ध्यान देना चाहिए कि खुद की तो ज़िंदगी हम ख़राब कर रहे हैं, मगर साथ ही साथ अप्रत्यक्ष रूप से दूसरे के ज़िंदगी से हम खिलवाड़ कर रहे हैं, उसको भी मौत के मुंह में धकेलने के लिए हम उसको प्रोत्साहित कर रहे हैं। ऐसे में जो लोग सिगरेट पीते हैं उन्होंने सिगरेट नहीं पीना चाहिए, ऐसा डॉक्टर साहब का कहना है, तमाम लोगों का कहना है। सिगरेट पीना ये तो एक अपना शौक हो गया, मगर शौक ऐसा होना चाहिए कि जो परिवार को आनंद दे, मगर ऐसे जो शौक होते हैं इससे परिवार का संतुलन बिगड़ता है, उनके मानसिकता पे असर गिरता है और छोटे बच्चे बड़े बुजुर्गों को जब ऐसे कारनामे या ऐसे सिगरेट पीते हुए दिखते हैं तो यकीनन बड़े होने के बाद भी या वे छोटी उम्र में भी छिप छिप कर बीड़ी सिगरेट पीने की कोशिश करते हैं। इसके लिए उनके गार्डियन, उनके पालक, उनके अभिभावकों ने जागरूक होना चाहिए और कैंसर से यदि हमें दो हाथ करना है तो सबसे पहले हमें मजबूत होना होगा, तब कहीं और अवेयरनेस करना होगा, तब इससे निजात पा सकते हैं। काफ़ी अच्छी जानकारी करतार सिंह साहब आपने दी है। करतार सिंह साहब के पास मैं एक बात और भी कहना चाहता था कि सर, करतार सिंह साहब, जब आपके पास जब पेशेंट आते हैं, जब पेशेंट आते हैं और उनके परिवार वाले आते हैं तो सबसे ज़्यादा चिंता की लकीरें किसके चेहरे पे दिखाई देती है?
इलाज के तरीके जी। नहीं, जिस पुरुष या महिला को कैंसर हुआ है वो तो खुद परेशान रहता ही है, मगर उसके परिवार में उसका जो महत्व है एक माँ के रूप में या एक पिता के रूप में पुरुष का जो महत्व है, उसकी वजह से पूरा परिवार भी दुखित होता है। वो लोग, उन लोगों का भी एक पारिवारिक संतुलन बिगड़ जाता है। यदि जो पुरुष है, जो आदमी है अपने परिवार में कमाने वाला, रोजी रोटी वाला व्यक्ति है, अगर उसको कैंसर हो गया तो ये पूरे परिवार के लिए चिंता का विषय होता है कि अब हमारा जीवन यापन कैसे होगा। तो दुख तो पूरे परिवार को ही होता है। जहाँ तक तकलीफ़ की और दर्द की बात है, वो जो जिस व्यक्ति को कैंसर हुआ है, ये उसके ही हिस्से में है कि वो इस दुख से, इस पीड़ा से पीड़ित होता है। सबसे ज़्यादा तकलीफ उसको होती है।
सर, ये बात तो बराबर है कि जिसको कैंसर होता है वो तो खुद दुखी होता ही है, साथ में उसके परिजन भी दुखित होते हैं, दुखी होते हैं। लेकिन सर, जहाँ खर्चे की बात आती है, जैसे किडनी का यदि बात किया जाए तो किडनी का बहुत खर्चे वाला कामकाज होता है। एक उसको मतलब एक रईस बीमारी कहा जाता है, क्या कैंसर को भी ऐसी बीमारी कहा जाता है? और जो पैसे अफोर्ड नहीं कर सकते उसके लिए आपका ये जो अस्पताल है किस प्रकार की मदद करता है?
कुछ वर्षों पहले तक कैंसर का इलाज भी काफ़ी महँगा होता था। जब से महाराष्ट्र सरकार और भारत सरकार के द्वारा कुछ योजनाएँ आई हैं, भारत सरकार की आयुष्मान योजना है और हमारे राज्य सरकार की महात्मा फुले कैंसर पीड़ितों के लिए योजना है। इन दोनों योजनाओं के द्वारा मरीज को अब लगभग 90 परसेंट तक मरीजों को ये इलाज फ्री मिलता है, जिसमें तीन तरह के इलाज होते हैं, सर्जरी, रेडियोथेरेपी और कीमोथेरेपी। सर्जरी में जिस हिस्से में कैंसर है उसको निकाल दिया जाता है। कीमोथेरेपी में हम ऐसे इंजेक्शन दवाइयाँ देते हैं जो शरीर के खून में मिलके जहाँ पर भी कैंसर के कीटाणु होंगे वहाँ जाके ख़त्म करते हैं। और तीसरा ट्रीटमेंट जो रेडिएशन है, विकिरण चिकित्सा जो है, वो रेडिएशन मशीन के द्वारा करते हैं। जिस जगह ऑपरेशन हुआ है, जिस जगह हड्डी में या ब्रेन में कहीं फैल गया है या मेटास्टेसिस है या स्टेज फोर डिजीज़ है, एडवांस डिजीज़ है, तो वैसे इलाज के लिए रेडिएशन की मशीन काम में आती है, जो राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज अस्पताल में सबसे अत्याधुनिक मशीन इलेक्ट्रा कंपनी की लीनियर एक्सेलरेटर है, वर्षा एच डी नाम की, जो कि लगभग 20 करोड़ की है।
जी।
हम एक साल पहले यहाँ पर इंस्टॉल की है और उसके द्वारा बहुत अच्छी तादाद में मरीजों का इलाज हो रहा है और योजनाओं के द्वारा पूर्णतः फ्री इलाज हो रहा है।
बिल्कुल फ्री इलाज हो रहा है और बड़ी तादाद में लोग भी आ रहे हैं और अपने स्वास्थ्य को अच्छा रखने के लिए, क्योंकि कहते हैं कि हेल्थ इज़ वेल्थ. और डॉक्टर साहब ये भी कहा गया कि prevention is better than cure, तो उसके हिसाब से भी कामकाज होना चाहिए। तो आप थे करतार सिंह साहब, जिन्होंने काफ़ी अच्छी जानकारी दी डॉक्टर करतार सिंह जी ने। अब हम फिर से एक बार रुख करना चाहेंगे डॉक्टर बी के शर्मा साहब के साथ साथ बात करेंगे। सर, जो पांच कॉमन जो कैंसर होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, उनके प्रकार किस प्रकार के हैं? और मेरा दूसरा सवाल था कि रिसेंट में जो चल रहा है वो कौन सा कैंसर ज़्यादा खतरा बना हुआ है, और इसके बारे में पहले जानकारी दीजिए।
जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया कि सबसे ज़्यादा जो कैंसर का नंबर आता है, जो फर्स्ट नंबर है या टॉप मोस्ट कैंसर, ऐसे जो पांच कैंसर, उसका पहला कैंसर है मुंह का कैंसर, यानी जिसे हम ओरल कैंसर कहते हैं।
जी।
इसका मुख्य कारण जो है वो है तम्बाकू। वैसे तम्बाकू के अलावा भी उसके और कारण होते हैं जो मेरे दूसरे साथी बताएंगे आपको। आ, दूसरा जो कैंसर है वो है आपका स्तन का कैंसर। महिलाओं में ये पहला नंबर का कैंसर है। और तीसरा कैंसर जो है वो गर्भाशय का कैंसर है। उसके अलावा जो चौथे नंबर पे अभी चल रहा है कैंसर वो है फेफड़ों का कैंसर, यानी लंग कैंसर बोला जाता है। और जो पांचवा कैंसर है जिसे हम अन्न नलिका कहते हैं, यानी हमारी भाषा में ईसोफेगस का कैंसर बोलते हैं। ऐसे ये एक, दो, तीन, चार और पाँच टाइप के ये जो टॉप मोस्ट कैंसर का सिलसिला जारी है। और जैसा आपका जो दूसरा सवाल ये था कि भाई इसमें वो अभी क्या ट्रेंड चल रहा है और किस तरह, तो ऐसा देखा गया है, अगर हम सिर्फ महाराष्ट्र की बात करते हैं, क्योंकि हम लोग महाराष्ट्र में रहते हैं, तो महाराष्ट्र के आंकड़े बड़े विचित्र हैं। अभी जो आंकड़े आए हैं उसमें जो आंकड़े आए एक लाख और इकतालीस हजार कैंसर इस महाराष्ट्र के पॉपुलेशन में पाए गए हैं। और हमारे आईसीएमआर के द्वारा ये घोषित कर दिया गया है कि 2025 में ये मात्रा 11.2 यानी कि 11.2 प्रतिशत बढ़ने वाली है, चाहे कुछ भी कर लो। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये मात्रा एक लाख और इकसठ हजार दो सौ तिरानवे हो जाएगी। यानी आप समझ सकते हैं कि आने वाले तीन साल कितने खतरे रहेंगे। अगर इस समय भी जैसा कि आप पूछ रहे थे, हमने बराबर अवेयरनेस नहीं किया और बराबर ध्यान नहीं दिया, तो महाराष्ट्र अब ये टोबैको हब फैक्ट्री के रूप में भी हो जाएगा और सबसे ज़्यादा कैंसर जो है यहाँ पाए जाएंगे। जैसे कि विदर्भा के अंदर सबसे ज़्यादा कैंसर है वो है मुंह का कैंसर।
बिल्कुल, विदर्भ में सबसे ज़्यादा मुंह का कैंसर है, ऐसे डॉक्टर बी के शर्मा साहब ने बताया। और शर्मा साहब ने काफ़ी अच्छी जानकारी दर्शकों को देते हुए ये भी बताया है कि एक लाख इकतालीस हज़ार कैंसर अब तक पाए गए हैं, जिनमें से 2025 का यदि आकलन किया जाए तो 2025 में 11.2 प्रतिशत मात्रा बढ़ने वाली है। ये जो फिगर है ये काफ़ी चिंता का विषय है, इसलिए अवेयरनेस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और जैसे कि उन्होंने, अ, अन्न नलिका की जो बात की, वो जो कैंसर होता है खासतौर पर टोबैको से या गुटखा खाने से होता है। इसलिए मेरे नौजवान साथियों, अगर आप भी खाते होंगे तो इससे दूर ही रहना, अ, दूरी बनाए रखना, ये आपके हितों में लिए काफ़ी कामकाज, अ, आपका अच्छा हो सकता है, इसमें दूरी जरूर बनाए रखें। तो आप थे डॉक्टर बी के शर्मा साहब। शर्मा साहब, जाते जाते मेरा एक सवाल ये भी था कि स्नेहांचल, ये भी एक आपकी जो संस्था है बहुत अच्छा कामकाज कर रही है। लास्ट टाइम हम वहाँ पे गए, विजिट किया, स्नेहांचल के बारे में हमारे दर्शकों को जानकारी दीजिए।
स्नेहांचल एक पैलेटिव केयर है कि आपको थोड़ा उसकी और भी जानकारी हमारे डॉक्टर करतार सिंह आपको देने वाले हैं, तो वो आपको और भी उसकी जानकारी बताएंगे कि ये कब शुरू हुआ, उसका, उसका मुख्य उद्देश्य क्या है।
जी। बिल्कुल, करतार सिंह साहब के पास हम जरूर पहुंचेंगे, लेकिन उससे पहले फिर से एक बार, अ, डॉक्टर रणदीवी जी के पास चलते हैं। सर, कैंसर रजिस्ट्री के अनुसार वर्तमान में अब जो कैंसर का जो एक, अ, जो स्टेटस है या जो आंकड़े आ रहे हैं, किस प्रकार के आंकड़े आ रहे हैं और क्या स्थिति बनी हुई है?
इसमें स्थिति भयानक है और ये आंकड़े पचाना भी अपने को बहुत मुश्किल है, क्योंकि वर्ल्ड वाइड कैंसर बढ़ते ही जा रहा है।
सर क्या
वर्ल्ड वाइड कैंसर बढ़ते ही जा रहा है। इवन वर्ल्ड में देखो तो 250 लोग पर लाख पॉपुलेशन एक अनुमानित आंकड़ा है।
जी।
अपने इंडिया में 180 या 160 लोग एक अनुमानित आंकड़ा है पर लाख पॉपुलेशन। और ये आंकड़े इसलिए बढ़ते जा रहे हैं कि हर व्यक्ति अभी तंबाकू की, तंबाकू खाना, दारू पीना, शराब पीना, रास्ते पे घूमना, ये चीज़ें कर रहा है।
जी।
साथ में बैड हैबिट्स, अपनी बैड हैबिट्स आजकल living style, life, normal living life अपन ऑलमोस्ट भूल गए हैं और एक अलग ही तरह की पिज़्ज़ा, बर्गर एंड ये जो चीज़ें आई है, इससे बॉडी ज़्यादा मोटी हो रही है और तोड़ निकल रही है।
बिल्कुल, यानी जंक फूड जो खा सेवन करते जंक फूड का उन्होंने नहीं करना चाहिए। और किस प्रकार के आंकड़े बने हुए, स्थिति क्या है, इसके बारे में भी सर जानकारी दे रहे हैं।
तो तो इसमें अपने को डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन भी कंट्रोल करना है, इसलिए लोग सचेत रहे।
बिल्कुल सचेत रहे, स्वस्थ रहे, सुंदर रहे, क्योंकि यदि आप अच्छे हो तो भारत देश भी मजबूत होगा। भारत देश तभी मजबूत होगा जब इस देश के नागरिक मजबूत होंगे। फिर से हम एक बार रुख करना चाहेंगे डॉक्टर करतार सिंह साहब के पास। करतार सिंह साहब, ये बताइए कि स्नेहांचल ये जो संस्था है ये किस प्रकार का कामकाज करती है और आज के तारीख में कौन-कौन से मरीज वहाँ पे जिनके ऊपर में ट्रीटमेंट होती है वो कौन-कौन से मरीज है और कहाँ से आए हुए हैं?
स्नेहांचल एक पैलिएटिव केयर सेंटर है जो राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज कैंसर अस्पताल का एक हिस्सा है और जो सरकारी टीबी सेंटर जो है, टीबी हॉस्पिटल के पीछे वाली इमामबाड़ा वाली जगह में लगभग दो एकड़ की ज़मीन में ये बना हुआ है।
जी। हम्म, हम्म।
इसमें जो पेशेंट जिनकी स्टेज बहुत ज़्यादा एडवांस्ड है, जो टर्मिनली इल हैं, जो इस बीमारी के आखिरी पड़ाव पे हैं, जिनका अब कोई पॉजिटिव इलाज नहीं बचा है, अगर उनको बहुत दर्द है, ब्लीडिंग है या दूसरी कोई तकलीफ़ें हैं, तो उनसे निजात दिलाने के लिए, उसमें राहत देने के लिए ये सेंटर बनाया गया है। इसको स्नेहांचल नाम दिया गया है कि ये स्नेह के रूप में एक प्यार भरे वातावरण में ऐसे एडवांस ट्रीटमेंट के लिए हमने इसको बनाया है, जिसमें पंद्रह बेड की सुविधा है।
जी। बिल्कुल।
ये सभी पेशेंट जो पंद्रह हैं और भी पेशेंट की रखने की सुविधा है, वो सब फ्री ट्रीटमेंट है, मुफ्त इलाज है इसमें, जिसमें इलाज है, दवाई भी फ्री है, वहाँ का रहना फ्री है, खाना भी सेंटर के द्वारा ही दिया जाता है।
जी।
और इस सेंटर में एक और सुविधा है कि जो मरीज थोड़ी अच्छी स्थिति में है, जो दो महीने चार महीने शायद रह सकते हैं, जीवित रहेंगे, ऐसी संभावनाओं को देखते हुए उनके घर पहुंचकर भी इलाज की सुविधा हम मुहैया करवाते हैं। और इस सेंटर में हमारे पास गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज से भी कुछ पेशेंट आते हैं
जी।
और जिन पेशेंट को जो यहाँ पर भर्ती हैं उनको किसी कारण से अगर बहुत ज़्यादा पेन है, हड्डी में कैंसर है या ब्रेन में कैंसर है, तो ऐसे पेशेंट को हम कैंसर अस्पताल लाके उनका रेडिएशन के द्वारा भी ट्रीटमेंट करते हैं। इस सेंटर को लगभग 16 साल हो चुके हैं
हम्म।
तो स्नेहाचल को 16 वर्ष हो चुके हैं और पिछले 16 वर्षों से लगातार वहाँ अच्छा कामकाज जारी है और वहाँ पे भी बहुत पेशेंट वहाँ पे आए हुए हैं, मेडिकल कॉलेज से भी आते रहते हैं। और इससे आप ये देख सकते हैं, इस दृश्य को यदि विजुलाइज करें तो कैंसर कितना खतरा बना हुआ है। मगर इसकी यदि रोकथाम करना है तो कोई अपना अड़ोस पड़ोस वाला नहीं बल्कि हमें स्वयं करना होगा और इस दिशा में कामकाज करना होगा। तो दर्शकों, डॉक्टर डॉक्टर डॉट कॉम इस कार्यक्रम में आज थे हमारे साथ में दक्षिण nagpur के अंतर्गत आने वाले राष्ट्रसंत तुकडोजी महाराज कैंसर रीजनल अस्पताल के तीन मान्यवर डॉक्टर करतार सिंह साहब, डॉक्टर बी के शर्मा साहब और डॉक्टर आर बी रणदीवे साहब। अगली बार डॉक्टर डॉट कॉम में हम फिर से एक बार रीजनल अस्पताल कैंसर अस्पताल के जो डॉक्टर है, राष्ट्रसंत तुकडोजी अस्पताल कैंसर रीजनल अस्पताल के, उनसे भी हम डॉक्टर डॉट कॉम में बातचीत करेंगे। दर्शकों, तो ये था प्रोग्राम डॉक्टर डॉट कॉम। आप कहीं नहीं जाइएगा और आप देखते रहिएगा आपका पसंदीदा चैनल BCN NEWS nagpur। नमस्कार और बहुत बहुत मान्यवर, मैं आपका तहे दिल से स्वागत करता हूँ, आभारी हूँ कि आज आप समय में समय निकाल के हमारे इस स्टूडियो में आए और काफ़ी अच्छी जानकारी हम और दर्शकों को दी। फिर से एक बार नए डॉक्टर के साथ हम आपसे रूबरू होंगे, तब तक दीजिए संजय मीरे को इजाज़त और आप देखते रहिए BCN NEWS nagpur। नमस्कार।
Audio Jungle. Audio Jungle.